कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के ऊपर। अभी तक देखो दोस्तों आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन को यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आपके पास टाइम नहीं है और आपको रेडीमेड कॉल्स चाहिए तो आप मेरी चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। ये ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक करते ही आपको सब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर आप लोग डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्ट और ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपके पोर्टफोलियो का 50% अलोकेशन म्यूचुअल फंड के अंदर होना चाहिए, क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड में पोर्टफोलियो बनाओगे तो आपको पूरे मार्केट का एक्सपोजर मिलेगा। बल्कि आपने खुद पोर्टफोलियो बनाया होगा तो आपके पोर्टफोलियो में 10, 15, 20 स्टॉक्स से ज़्यादा स्टॉक्स नहीं होंगे। और आपकी प्रोफाइल को देखते हुए आपको कौन सा फंड सही रहेगा वह आपको जानना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सजेस्ट करूँगा। अभी तक आप लोग हमारे साथ WhatsApp Group और Telegram में नहीं जुड़े हुए हो तो डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह का लिंक अवेलेबल है, आप जुड़ सकते हो। और ये वीडियो स्किप किए बिना देखिएगा और लास्ट का पोर्शन ठीक से देखिएगा, उसमें आपके लिए एक सरप्राइज़ रखा गया है। सो HDFC AMC को मैं पर्सनली भी ट्रैक कर रहा हूँ, काफ़ी टाइम से ट्रैक कर रहा हूँ, बट एसेट्स मैनेजमेंट कंपनी के अंदर ये जो जिस सेक्टर में ये कंपनी आ रही है वैल्यूएशंस थोड़े महंगे हैं HDFC के, ठीक है। जिस तरह का हायर टाइम फ्रेम का चार्ट का स्ट्रक्चर है और भी थोड़ा टाइम पास यहाँ पर होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। इमीडिएट मूव यहाँ से हमें देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। और भी थोड़ा टाइम पास इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकता है। वीकली चार्ट के स्ट्रक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मेक और ब्रेक वाला लेवल है यहाँ पर वीकली चार्ट्स के ऊपर, ठीक है। अब डेली चार्ट्स का चार्ट का स्ट्रक्चर जिस तरह से बना हुआ है, मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से एक बाउंस ज़रूर से हमें देखने को मिल सकता है। बट जैसे कि मैंने आपको हायर टाइम फ्रेम का चार्ट का स्ट्रक्चर बताया तो उस हिसाब से यहाँ पर क्लियरली देखने को मिल रहा है कि कंफर्मेशन लेवल जो है वो 2100 के आसपास है, 2100 के ऊपर है। सो बट जिस तरह से जिस तरह से डेली चार्ट का स्ट्रक्चर बना हुआ है यहाँ पर यहाँ पर लेवल्स काफ़ी बढ़िया बने हुए हैं और यहाँ से ही मेरा एक्सपेक्टेशन है कि यहाँ से ही एक बाउंस आना चाहिए। और मुझे नहीं लगता है कि 1800 के नीचे स्टॉक सस्टेन करना चाहिए। मतलब अगर हमें कैलकुलेटेड रिस्क अगर लेना है HDFC AMC के अंदर तो हम ज़रूर से यहाँ पर कैलकुलेटेड रिस्क ले सकते हैं। करंट मार्केट प्राइस जो है one one thousand nine hundred and seventeen के आसपास, यहाँ से लेके वन थाउजेंड एट हंड्रेड सेवेंटी के अंदर, 1870 से लेके 1917 जो करंट मार्केट प्राइस है, यहाँ पर ही किसी को 100% क्वांटिटी के साथ बाइंग करना है तो आप ज़रूर से काम कर सकते हो। और फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना पड़ेगा, वो है 1800 का। सो, यहाँ से अगर हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का रिस्क बना हुआ है, अगर टारगेट की अगर मैं बात करता हूँ तो सबसे पहला टारगेट 2030 2040 के आसपास बना हुआ है। और फिर जिस दिन यहाँ पर हमें हायर टाइम फ्रेम के ऊपर 2100 के ऊपर का क्लोजिंग देखने को मिल गया तो फिर ये स्टॉक के अंदर बड़ा रिवर्सल की एक्सपेक्टेशन हम रख सकते हैं और स्टॉक्स फिर हायर लेवल्स हमें आने वाले दिनों में दिखाई दे सकते हैं। सो, जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ एग्जैक्टली उसी तरह से आप लोग काम कीजिएगा, पैसा आपका ज़रूर से बनेगा दोस्तों। और मेरा मेरे लेवल्स के ऊपर आप लोग प्राइस एक्शन ज़रूर से देखिएगा कि किस तरह से प्राइस एक्शन होता है।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज़ कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।